Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. My dear friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed 2nd year students के लिए एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है। जो हमारा एनसीएफ 2005 है उसके कुछ सिद्धांत हैं, हम उनको उनको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 के सिद्धांत का टॉपिक है, उनको हम बहुत ही कम शब्दों में छोटे-छोटे पैराग्राफ के माध्यम से सिद्धांतों को क्लियर करेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा, और अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके जाइएगा। और अगर मेरे वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले हर वीडियो को आप देख सकें। My dear friends, video एक मैंने बनाया था कि B.Ed में आपको कॉपी कैसे लिखनी है, वह वीडियो आप जरूर देख लें ताकि आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकें। तो चलिए my dear friends, शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 के सिद्धांत कैसे हैं, किस प्रकार से लिखे गए हैं। सो my dear friends, देखिए आपके सामने है राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 के सिद्धांत की हम बात करेंगे, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है। My dear friends, मैंने इसको अपने स्तर से छोटे-छोटे शब्दों में और बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखने का प्रयास किया है। ठीक है डियर फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने बुक से और इजी नोट से दोनों का मैचिंग लेकर के जो लैंग्वेज जहाँ से इजी लगी मुझे और सरल से सरल भाषा में कैसे लिख सकते थे सिद्धांत को, वहाँ से मैंने लिखने का प्रयास किया है। आशा करता हूँ आपको समझ आएगा, पसंद आएगा। देखिए my dear friends, इससे इसमें से एक, एक दो सिद्धांत पूछ ही लेता है एग्जाम में, B.Ed 2nd year में आपका ये पेपर फर्स्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला है मानवता का सिद्धांत। My dear friends, मानवता का सिद्धांत क्या कहता है? कहता है कि मानवीय मूल्यों का इतिहास बहुत ही प्राचीन है। जो मानवीय मूल्य हैं, अगर इनके इतिहास की बात करें तो यह बहुत ही प्राचीन है। मानवीय मूल्यों का महत्व न केवल भारतीय स्तर पर बल्कि विश्व स्तर पर भी है। मानवीय मूल्य, मूल्यों का जो इम्पोर्टेंस है, महत्व है, वह केवल हमारे भारतीय लेवल पे नहीं है बल्कि पूरे वर्ल्ड लेवल पर है। भारतीय परंपरा मानवीय मूल्यों पर आधारित रही है, इसलिए पाठ्यक्रम में प्रारंभ से ही ऐसे प्रकरणों का समावेश किया गया है जिससे छात्रों में प्रेम, सहयोग, परोपकार एवं सहिष्णुता की भावना का विकास हो सके।
सो माय डियर फ्रेंड्स, ये था हमारा मानवता का सिद्धांत। ठीक है, आशा करता हूँ कि मानवता का सिद्धांत क्लियर हो गया होगा। आगे है अगला एकता का सिद्धांत। देखिए, बहुत ही इजी लैंग्वेज में, बहुत ही छोटे कम शब्दों में लिखा है मैंने और बहुत अच्छा है। देखिए, एकता का सिद्धांत, राष्ट्र की अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए पाठ्यक्रम में एकता के सिद्धांत को अपनाया गया है। माय डियर फ्रेंड्स, एक बात आपको बता दूं कि यह वीडियो काफ़ी दिनों के बाद आपको मिल पा रहा है। ड्यू टू सम रीजंस मैं आपको वीडियो नहीं प्रोवाइड करा पाया और अभी आपको मेरे लैंग्वेज से, मेरे बोलने से पता लग रहा होगा कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। देखिए, राष्ट्र की अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए पाठ्यक्रम में एकता के सिद्धांत को अपनाया गया है और विभिन्न संस्कृतियों को एकता के सूत्र में पिरोते हुए, बांधते हुए, एक साथ, अ, उनको, अ, ले, लेते हुए धर्मनिरपेक्षता से संबंधित विषय वस्तु को प्रस्तुत किया गया है और विभिन्न भाषाओं के समाधान के लिए भी इस पाठ्यक्रम में विचार विमर्श भी किया गया है। यह माय डियर फ्रेंड्स था हमारा एकता का सिद्धांत। इससे कम शब्दों में और लैंग-, इजी लैंग्वेज में आपको कहीं नहीं मिलेंगे एनसीएफ 2005 के सिद्धांत, जो कि आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। अभी आपका यूपी टेट आ रहा है जिसमें आप लोग बैठ सकते हैं, उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और आपके B.Ed2ndYear के लिए तो है ही। आगे बढ़ते हैं, अगला है हमारा नैतिकता का सिद्धांत। देखिए, हमारा नैतिकता का सिद्धांत बहुत ही अच्छे और कम शब्दों में। नैतिकता का सिद्धांत क्या है? भारतीय संस्कृति नैतिक मूल्यों पर आधारित रही है। जो हमारी इंडियन कल्चर है वह नैतिक मूल्यों पर बेस्ड है। नैतिक मूल्यों का आज भी उपयोगी व महत्वपूर्ण माना जाता है। नैतिक मूल्यों को हम आज भी बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण मानते हैं। प्रत्येक अभिभावक व शिक्षक अपने बच्चों में नैतिक मूल्यों का समावेश करना चाहते हैं। हर गार्जियन चाहता है, हर टीचर चाहता है कि उसके बच्चों में नैतिक, नैतिकता आए, नैतिक मूल्यों का समावेश हो। अतः राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 में नैतिक मूल्यों के सिद्धांत की महत्वपूर्ण स्थान।
महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। पाठ्यक्रम में प्राथमिक स्तर से ही शिक्षाप्रद कहानियों के माध्यम से छात्रों में नैतिकता का विकास भी किया जाता है। इतना क्लियर हुआ माय डियर फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं। छोटे छोटे शब्दों में बहुत प्यारे प्यारे सिद्धांत देखिए। संस्कृति संरक्षण का सिद्धांत। भारतीय संस्कृति विश्व की संस्कृतियों में सर्वश्रेष्ठ है। एक बार पढ़ने से याद हो जाएगा, आप डीपली पढ़ लीजिए। भारतीय संस्कृति जो है यह विश्व की संस्कृतियों में सर्वश्रेष्ठ है। इसके संरक्षण एवं विकास के निरंतर प्रयास किए जाते रहे हैं। भारतीय संस्कृति के मूल मूल तत्व मानवता, मानवता, सामाजिकता, आदर्शवादिता एवं समन्वयता आदि को पाठ्यक्रम की विषय वस्तु में महत्वपूर्ण स्थान भी दिया गया है। इससे संस्कृति का संरक्षण होता है और राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 में संस्कृति के संरक्षण के सिद्धांत को महत्व प्रदान किया गया है। माय डियर फ्रेंड्स, इतना क्लियर हुआ। यह था हमारा सांस्कृतिक संरक्षण का सिद्धांत। आशा करता हूँ पसंद आया होगा। आगे बढ़ते हैं। समायोजन का सिद्धांत बहुत ही कम शब्दों में प्यारा सा सिद्धांत है। समायोजन का सिद्धांत। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 का निर्माण करने से पूर्व उपलब्ध संसाधनों के समायोजन में विचार विमर्श किया गया। इसके पश्चात उपलब्ध संसाधनों में समन्वय करते हुए उनके सर्वाधिक उपयोग के महत्व को भी सुनिश्चित किया गया। इस प्रकार साधनों का उचित विदोहन एवं साधनों के मध्य समन्वय स्थापित करते हुए इस पाठ्यक्रम में समायोजन के सिद्धांत का अनुकरण भी किया गया। यह था हमारा समायोजन का सिद्धांत। माय डियर फ्रेंड्स, इससे छोटे सिद्धांत आपको कहीं किसी बुक में नहीं मिलेंगे और ना तो इससे इजी लैंग्वेज में कहीं मिलेंगे। रुचि का सिद्धांत देख लीजिए, डीपली पढ़ लीजिए, पूछ लेगा तो बहुत प्रॉब्लम होगी। पाठ्यक्रम की प्रभावशीलता एवं सफलता का मूल्यांकन तभी किया जाता है जब उसका अनुकूल प्रभाव शिक्षक, छात्र व समाज पर दृष्टिगोचर होता है।
यह सर्वविदित है, यानी कि यह सबको पता है कि रुचि के अभाव में शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया प्रभावी रूप से चल नहीं चल सकती है। My dear friends, क्या लिखा है, यह तो सबको पता है कि अगर हमें इंटरेस्ट ना हो तो हम किसी भी काम को अच्छे तरीके से नहीं कर सकते हैं। अगर हमारा इंटरेस्ट ही नहीं होगा तो चाहे काम कैसा भी हो हम उसको नहीं कर सकते। या कोई हमको कितना भी बड़ा पुरस्कार देने को तैयार हो जाए, अगर हमें इंटरेस्ट नहीं है तो अगर हम काम को कर भी देंगे तो वह अच्छे तरीके से नहीं होगा। और अगर शिक्षण अधिगम की बात होगी तो यह तो बिल्कुल नहीं हो सकता। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 के निर्माण निर्माण के समय शिक्षकों की रुचि, छात्रों की रुचि, अभिभावकों की रुचि को विशेष स्थान दिया गया है। ठीक है, आशा करता हूँ सब समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, संतुलित विकास का सिद्धांत। My dear friends, समाज के प्रत्येक क्षेत्र में संतुलन बना रहे, इसके लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 में संतुलित विकास के सिद्धांत को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया गया है। क्यों प्रदान किया गया है महत्वपूर्ण स्थान? ताकि समाज के हर क्षेत्र में संतुलन बना रहे, समाज के हर क्षेत्र में संतुलन बना रहे, इसके लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना 2005 में संतुलित विकास के सिद्धांत को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया गया है। जैसे नैतिक एवं मानवीय मूल्यों को पाठ्यक्रम में उचित स्थान देना, नैतिक एवं मानवीय मूल्यों को पाठ्यक्रम में उचित स्थान देना, आदर्शवाद को प्रयोजन की प्रयोजनवाद की तुलना में कम स्थान प्रदान करना आदि। इससे समाज का विकास पूर्णतः संतुलित रूप में होगा तथा इस प्रकार एक आदर्श समाज का सपना साकार हो सकेगा, यानी कि एक आदर्श समाज की स्थापना हो सकेगी, एक आदर्श समाज में हम भी रह सकेंगे। अगला है हमारा आदर्शवादिता का सिद्धांत। My dear friends, देखिएगा आदर्शवादिता का सिद्धांत। बहुत प्रॉब्लम है my dear friends मुझे, लेकिन फिर भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ क्योंकि बहुत दिन हो गए थे, आप लोगों के बहुत मैसेज आए हैं कि सर वीडियो प्रोवाइड करा दीजिए। तब मैं जो है कि अच्छा फील नहीं कर रहा हूँ, उसके बाद भी आपको वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइए, अपना कमेंट छोड़ के जाइए। प्यारा सा कमेंट आपका मिलेगा तो मुझे थोड़ा प्रोत्साहन मिलेगा, अच्छा लगता है। देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम सरंचना में आदर्शवादिता के सिद्धांत को महत्व प्रदान करते हुए आदर्शवादी परंपरा का अनुकरण किए जाने पर बल दिया है।
ईश्वर की सत्ता एवं महानता के बारे में छात्रों को प्रारंभिक स्तर से ही ज्ञान कराया जाता है। भौतिकता के साथ साथ आदर्शवादिता का भी जीवन में समावेश होना अत्यंत आवश्यक है। दोबारा पढ़ लीजिए क्या लिखा है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना में आदर्शवादिता के सिद्धांत को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया गया है। आदर्शवादी परंपरा का अनुकरण किए जाने पर भी बल दिया गया है। ईश्वर की सत्ता एवं महानता के बारे में छात्रों को प्रारंभिक स्तर से ही ज्ञान कराया जाता है। भौतिकता के साथ साथ आदर्शवादिता का भी जीवन में समावेश होना अत्यंत आवश्यक है। My dear friends, मुझे बोलने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कोई बात नहीं। देखिए, फिर भी मजबूरी में मैं इतना बोल रहा हूँ क्योंकि इसीलिए मैंने इतने दिनों से कोई वीडियो नहीं दिया था। सामाजिकता का सिद्धांत देखिएगा। समाज और शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं। पाठ्यक्रम में सामाजिक पहलू को विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। पाठ्यक्रम में सामाजिक पहलू को विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है। राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना सन 2005 में उन सभी तथ्यों एवं प्रकरणों का समावेश किया है जो स्वस्थ एवं आदर्श समाज का निर्माण करते हैं। इस पाठ्यक्रम में सामाजिकता के सिद्धांत को महत्व दिया गया है। ठीक है, मैं पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से इसको पढ़ सकते हैं। निष्कर्ष यानी कि इसका कंक्लूजन ये निकला है कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम संरचना 2005 में उन सभी सिद्धांतों को महत्व दिया गया है जो कि उत्तम पाठ्यक्रम की संरचना में सहायक सिद्ध होते हैं। पाठ्यक्रम की विषय वस्तु एवं सामाजिक परिस्थितियों ने समन्वय स्थापित करते हुए छात्र के लिए सर्वांगीण विकास का मार्ग प्रशस्त किया है। My dear friends, आपका यह टॉपिक क्लियर हुआ और मुझे जानते हैं, जानते होंगे आप, मैं हूं S.P.Singh। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और my dear friends like तथा कमेंट ज़रूर छोड़ के जाइएगा। ठीक है, कोशिश करूँगा कि अब मैं आपको कंटिन्यू वीडियो प्रोवाइड करा सकूं। मुझे इधर प्रॉब्लम थी और है तो मैं वीडियो नहीं प्रोवाइड करा सकता था आपको। और my dear friends, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आ जाइए मेरे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ मैं सारी पीडीएफ शेयर कर देता हूँ।
ठीक है, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप लोग मुझे, आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पर नहीं फॉलो किया है तो वहाँ भी मेरे साथ जुड़ जाइए, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।